हेलो फ्रेंज मैं हूँ विजया और आप देख रहे हूँ विजया स्क्रियेटिव काड़न फ्रेंज आज जो है 24th की इवनिंग है इस समय और हम आपको अपने टेरेस के कुछ नजारे दिखाएंगे ये नजारे जो हैं हमको बड़े ही सुन्दर लगे तो मैंने सुचा कि आपके संग भी इसको शेयर करें वो नजारा है ये वाला शाम के इस समय चार बजे हुए है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है रात है और इसमें मेरी ये जो सोलर लाइट है ये जल गई है इस जली हुई लाइट में ये गुलदावदी इसमें जो कलिया लगी हुई है कितनी शाइन लग रही है इसमें देखने में बहुत ही अच्छा हमको लगा तो मैंने सुचा कि चलिए आपको दिखाया जाए ये शाम के चार बजे हैं बहुत बादल चाय हुए है बीच बीच में रिमजिम करके बारिश भी हो रही है एक तरीके से कहें कि हम आपको अपने टेरिस कारण के शाम के समय कर सीन दिखा रहे हैं यहाँ पर ये जो लकड़ी जलाई गई है ये किसी मकसत से जलाई गई है जो प्लांटर हमने पहले दूसरी जगे लगाया था लेकिन वहाँ पर आते जाते सबका पैर लग जा रहा था इसमें तो गिर जा रहा था तो अपके मैंने इसको यहाँ पर टंकी पचड़ा दिया है और अपने इन सभी प्लांट्स के बीच में वहाँ तक कोई नहीं पाएगा और वहाँ पर लगा दी उसमें कोलियस की कटिंग यह आग जलती हुई कितनी सुन्दर लग रही है हमको जो है यहां सामने के पूरी सेटिंग है इसको कुछ सुधारना है कुछ सुन्दर बनाना है अभी कुछ दिमाग में घूम नीरा है क्या किया जाए इस आग क इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है इसको देखकर ही गर्माहट लग रही है चार बजे बहुत मज़ा आ रहा है इस समय और यहां पर मैंने एक छोटे से कंटेनर के अंदर बहुत सारे प्लांट्स लगा रखे हैं यह गुलदावरी देखिए इसमें लगी हुई है यही पर अधसिय बेस लगी हुई है और इधर आप दिखाते हैं कई चीजंगे लगी हुई है चोटे से कंटेनर में इसमें यहाँ पर देखिए यह इसमें कनेर का भी पलांट है उसी किनारे जगहे में हमने लगा रखा है यह कनेर का प्लांट है तो जो जगह बागी उसमें 4 तरफ लगा रखा है ये बाईरोफाइलम है इसमें बाईरोफाइलम वी बहुत छोटे से उसमें लगा है और यहाँ पर मैक्सिगन पिटूनिया तो छोटे से कंटेणर में में बने काफ़ी सारे प्लांस लगा रखे हैं हाँ दोस्तों आप सभी को क्रिस्मस की बहुत बहुत शुक्त काम नाएं हापी क्रिस्मस, मारी क्रिस्मस फिर मिलते हैं आप से किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाबाई